हेलो स्टूडेंट, हमारा क्वेश्चन है find the least number which when divided by 20, 25, 35 and 40 leaves remainders 14, 19, 29 and 34 respectively. हमें इस क्वेश्चन में कहा गया है कि ऐसा लिस्ट नंबर बताइए जिसे हम 20, 25, 35 एंड 40 से डिवाइड करें तो 14, 90, 29 एंड 34 जो हमारा रिमाइंडर आना चाहिए। ओके, तो हम सपोज करते हैं कि वह लिस्ट नंबर x है। ओके, तो let's the least numbers be x। Okay, यानी कि इस x को 20 से डिवाइड करना है तो रिमाइंडर जो है 14 आएगा एंड इसी x को 25 से डिवाइड किया जा रहा है तो डिवाइड करने पे हमारा रिमाइंडर जो है 19 आना चाहिए एंड इसी x को जो 35 से डिवाइड करना है तो हमारा रिमाइंडर जो है 29 आना चाहिए एंड इसी x को 40 से डिवाइड करना है तो हमारा रिमाइंडर जो है हमारा रिमाइंडर जो है थर्टी फोर आना चाहिए। ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन में कहा गया है कि ऐसा नंबर लिस्ट नंबर बताइए जिसे हम 20, 25, 35 एंड 40 से डिवाइड करें तो उस केस में हमारा जो रिमाइंडर है 14, 19, 29 एंड 34 रिस्पेक्टिवली आना चाहिए। ओके, तो हम उस नंबर को सपोज किए हैं कि वह नंबर x है। ओके, अब हम जानते हैं कि यहाँ यूज करना है हमें यूक्लिड डिवीजन लेमा का। तो हम जानते हैं कि यूक्लिड डिवीजन लेमा कहता है कि dividend equal to divisor into quotient plus remainder होता है। ओके, तो by using Euclid's division lemma, okay, तो यहाँ होता है dividend equal to divisor into quotient plus remainder, remainder होता है। ओके, तो हमारा इस केस में जो है डिविडेंड x हो जाएगा एंड जो है डिवाइजर हमारा चार केस इसमें बनेगा, अलग अलग होगा। एक केस में हमारा डिवाइजर 20 होगा एंड दूसरा केस में 25 होगा एंड तीसरा केस में 35 होगा एंड फोर्थ केस में हमारा जो है डिवाइजर 40 होगा एंड रिमाइंडर भी इसका अलग अलग दिया गया हुआ है। ओके, तो हम बनाते हैं केस, यानी कि डिविडेंड तो हमारा सेम रहेगा, यानी डिविडेंड इक्वल टू यानी x equal to 20 एंड हम कोसेंट जो है मान लेते हैं कि हमारा कोसेंट जो है एम है, ओके एम है तो एंड रिमाइंडर जो है हमारा कितना है 14 आ रहा है, 14। उसके बाद जो है हमारा सेकेंड केस है यानी कि डिविडेंड तो सेम रहेगा एंड हमारा जो है डिवाइजर 25 हो जाएगा, तो 25 इंटू हमारा रिमाइंडर क्वोशेंट जो है एन हम यहाँ सपोज करते हैं एंड रिमाइंडर जो हमारा 19 हो जाएगा। उसी तरह से x equal to thirty five into quotient हम यहाँ p मान लेते हैं plus 29 and x equal to forty into q plus thirty four. Okay, अब यहाँ से इसमें से हमें कुछ कॉमन लेना है, इन सभी में से हमें कुछ कॉमन लेना है। ओके, तो यहाँ से हम 20 कॉमन लेना चाहेंगे तो 14 में क्या ऐड करें तो हम एंड सब्ट्रैक्ट करें जिससे हम 20 कॉमन ले सकें। ओके, इसमें आप 14 भी कॉमन ले सकते हैं, लेकिन मल्टीपल में है, यहाँ 20 इंटू एम है, यानी क्वोशेंट यहाँ मल्टीपल में है, तो हम हमें जो है 20 लेने में ही कॉमन सही होगा। ओके, तो हम इसे 20 बना देते हैं, 14 प्लस सिक्स करेंगे तो यह 20 हो जाएगा, यानी कि 20 कॉमन ले लें। अपने मन से 6 तो ऐड किए हैं तो इसे हम 6 सब्ट्रैक्ट भी कर देंगे, यानी कि 6 प्लस सिक्स माइनस सिक्स जीरो हो जाएगा। यानी कि जब इसे हम सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्शन करेंगे, एडिशन या सब्ट्रैक्शन करेंगे तो यह जीरो हो जाएगा, तो हमारा इस जो इक्वेशन है उस पर हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ओके, आ, उसी तरह से इसमें हमें करना है तो इसमें फिर नाइनटीन प्लस सिक्स करेंगे तो 25 हो जाएगा एंड फिर से सिक्स सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो जो हमारा ओरिजिनल इक्वेशन है वही बन जाएगा। ओके, तो इसमें भी हमें प्लस सिक्स करना है, minus six plus six and minus six. आप कीजिएगा थर्टी फोर में प्लस सिक्स कीजिएगा तो फोर्टी आ जाएगा एंड फिर जो है सब्ट्रैक्शन कीजिएगा सिक्स का तो थर्टी फोर आ जाएगा। ओके, तो हमारा यहाँ जो है इक्वेशन बढ़ रहा है x equal to, यहाँ से आप लीजिएगा कॉमन या नहीं अभी ले रहे हैं कॉमन। ओके, तो twenty m plus twenty minus six. Okay, तो यहाँ से हम ट्वेंटी कॉमन लेंगे तो m plus one okay minus six, यानी कि x यहाँ हम इस सिक्स को इस साइड लाते हैं तो x plus six हो जाएगा, x plus six हो जाएगा, x plus six equal to twenty into m plus one हो जाएगा। उसी तरह से हम दूसरे इक्वेशन में भी वही करेंगे, यानी कि आप कीजिएगा तो इस इक्वेशन को भी आप कीजिएगा तो x plus six आएगा, ठीक है, एंड ट्वेंटी फाइव इंटू जो है एन प्लस वन आएगा एंड उससे अगले वाले इक्वेशन को कीजिएगा तो एक्स प्लस सिक्स ही आएगा एंड थर्टी फाइव कॉमन ले लेंगे तो पी प्लस वन आएगा एंड उससे नेक्स्ट वाले को आप कीजिएगा तो यहाँ forty into Q plus one हो जाएगा। ओके, तो यहाँ हमारा यूक्लिड डिवीजन लेमा के फॉर्म में अब देखा जाए तो हमारा जो है x प्लस सिक्स जो है डिविडेंट यहाँ बन रहा है एंड डिवाइजर ट्वेंटी बन रहा है, कोसेंट एम प्लस वन बन रहा है और रिमाइंडर यहाँ हमारा जीरो हो जा रहा है, रिमाइंडर जीरो हो जा रहा है। ओके, रिमाइंडर जीरो हो रहा है यानी कि twenty, twenty five, twenty, twenty five, thirty five and forty एक कॉमन नंबर जो है x प्लस सिक्स को डिवाइड कर रहा है, यानी कि x प्लस सिक्स इसको इस साइड लाएंगे, यानी कि इक्वेशन हम एक ले रहे हैं x plus six equal to twenty into m plus one. Okay, तो इस ट्वेंटी को हम इस साइड लाएंगे तो यानी x प्लस सिक्स को डिवाइड करेगा, ठीक है। तो x प्लस सिक्स को डिवाइड करेगा मतलब कि x, और इस केस में भी वही होगा, x प्लस सिक्स को 25 डिवाइड करेगा, x प्लस सिक्स को यहाँ 35 डिवाइड करेगा, x प्लस सिक्स को यहाँ 40 डिवाइड करेगा, ठीक है। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि 20, 25, 35 एंड 40 जो है एक common number x plus six को डिवाइड कर रहा है, यानी कि x प्लस सिक्स जो है हमारा कॉमन मल्टीपल होगा 20, 25, 35 एंड 40 का। आपको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहे हैं, जैसे कि हम कोई नंबर ले रहे हैं, रफ वर्क है, जैसे कि कोई नंबर है टू, फोर एंड फाइव, ओके, जो ट्वेंटी को डिवाइड कर रहा है, जो ट्वेंटी को डिवाइड कर रहा है, यानी कि टू से हम ट्वेंटी में डिवाइड करेंगे तो, अ, ट्वेंटी हमारा पूरा पूरा एकदम इसका जो है रिमाइंडर जीरो हो जाएगा। ओके, एंड फोर से भी डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो हो जाएगा, एंड फाइव से भी डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो होगा, यानी पूरा पूरा हमारा जो है कट जा रहा है। ओके, यानी कि टू, फोर एंड फाइव का हम यदि एलसीएम निकाला जाए तो हमारा ट्वेंटी ही होगा। ओके, यानी कि ट्वेंटी जो है टू, फोर, फाइव का कॉमन मल्टीपल है, कॉमन मल्टीपल होगा। तो उसी तरह से यहाँ भी है x प्लस सिक्स जो हमारा है, अ, जिससे हम डिवाइड करें twenty, twenty five, thirty five and forty को, वो भी कॉमन मल्टीपल होगा। ओके, twenty, twenty five and thirty, thirty five and forty का। ओके, तो यहाँ हम ट्वेंटी 25, 35 and 40 का आप एलसीएम निकालेंगे एंड कॉमन मल्टीपल होगा, वो भी लिस्ट है यहाँ। ओके, यहाँ एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाए हैं, वो भी लिस्ट मल्टीपल है। तो उसी तरह से यहाँ x प्लस सिक्स भी एक लिस्ट मल्टीपल होगा, ठीक है। तो आप इसका एलसीएम निकालेंगे तो 10, 25, 35 and 20, 2 times 5, 25, 35 and 10। 5 से आप लगाएंगे तो 1, 5, 7 एंड 2। ओके, तो आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 जो है 3 टाइम्स है तो टू क्यू इंटू फाइव जो है 2 टाइम्स है एंड टू सेवन। ओके, तो आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो 1400 आएगा। ओके, यानी कि 20, 25 एंड, uh, 35 एंड 40 का जो हमारा एलसीएम जो होगा 1400 होगा। ओके, तो 1400 होगा। उसी तरह से जैसे हम यहाँ निकाले हैं 2 4 5 का एलसीएम निकालेंगे तो 20 हो रहा है, यानी कि 20 जो हमारा है 2 4 5 का एक मल्टीपल है। ओके, तो यानी कि x प्लस सिक्स यहाँ x प्लस सिक्स जो है हमारा मल्टीपल होगा कित-, किसका, अ, 1400 का, यानी कि x प्लस सिक्स को हम इक्वल कर सकते हैं 1400 के। तो यहाँ से हम x निकालेंगे, 1400 के इक्वल करेंगे तो यहाँ से हम x निकालेंगे तो 1400 माइनस सिक्स आप कीजिएगा तो 1394 हमारा आएगा। तो यानी x ही हमारा वह नंबर था जो 20, 25, 35 एंड 40 को डिवाइड करे, करेगा और रिमाइंडर जो है हमारा 14, 19, 29 एंड 34 रेस्पेक्टिवली आएगा। ओके, ये तो लॉन्ग मेथड हो गया। यदि एमसीक्यू क्वेश्चन होगा तो आपको एक अनदर मेथड के थ्रू हम बता रहे हैं। ओके, तो आपको करना है, अ, एमसीक्यू क्वेश्चन होगा तो 20, 25, 35 एंड 40 को, 40 का एलसीएम ले लेना है। ओके, इसका आप एलसीएम लीजिएगा तो एलसीएम जो है 1400 आ रहा है। इस 1400 में आपको करना है क्या कि जो यानी कि हम यहाँ x सपोज किए थे, यानी इससे हम 20 से डिवाइड करना है तो 14 आ रहा है, उसी तरह से हर केस में करना है। ओके, तो 20 में से आपको 14 को सब्ट्रैक्ट कर देना है, 6 आ जाएगा। एंड 25 में से आप 19 को सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो 6 आएगा। 35 में से आप 29 को सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो 6 आएगा एंड 40 में से आप 34 को सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो 6 आएगा। ओके, ये जो हमारा 6 आ रहा है इस 6 को आप 1400 में से सब्ट्रैक्ट कर दीजिएगा तो जो हमारा रिक्वायर्ड नंबर है रिक्वायर्ड नंबर है वो आपको मिल जाएगा, यानी कि 1400 माइनस सिक्स यानी 1394। ओके, यही हमारा आंसर होगा, यही हमारा आंसर होगा। आपको क्वेश्चन समझ में आया तो क्वेश्चन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाले नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.